दोस्तों Jio International Roaming एक बार आप लोग ने एक्टिवेट कर लिया, करने के बाद डीएक्टिवेट करना चाहता है। बहुत सारा लोग पूछेगा भी भाई ऐसा डीएक्टिवेट कैसा करता है। डीएक्टिवेट तो करना नहीं पड़ता। अगर आप लोगों को डीएक्टिवेट करना चाहते हैं, आप लोग इंटरनेशनल रोमिंग हटाना चाहता है तो उसको आज के इस वीडियो में बताऊंगा, ठीक है। वीडियो के एंड तक देखिएगा और चैनल पर नया तो नए नया है तो ज़रूर सब्सक्राइब करके रखिएगा और वीडियो का एक लाइक ज़रूर करिएगा और नोटिफिकेशन का बेल भी ऑल ऑन करके रखिए, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। ये कि Jio International Roaming आप लोग ने एक बार एक्टिवेट कर लिया और उसके बाद आप लोग डीएक्टिवेट करना चाहता है, उसको हटाना चाहता है तो वो भी कर सकते हैं, ठीक है। सबसे पहले माई जियो ऐप को इंस्टॉल कर लीजिए। इंस्टॉल करने के बाद लॉगिन करने के बाद सबसे इजी है, यहाँ से जो माई जियो ऐप से कर सकते। अगर माई जियो ऐप से नहीं कर पा रहा है तो नीचे से देखिए लिखा आ रहा है और कस्टमर केयर का नंबर है, चैट करके और बात करके कॉल करके भी बंद करा सकते हैं, डीएक्टिवेट करा सकते हैं, ठीक है। सबसे पहले मेन मेनू में जो Jio app my Jio app खोलेंगे, खोलने के बाद नीचे मेनू पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद डायरेक्ट नीचे जाएंगे और सेटिंग ऑप्शन दिखाई देगा। सेटिंग पर जैसे क्लिक करेंगे, करने के बाद यहाँ पर इंटरनेशनल रोमिंग दिखाई देता है। यहाँ पर जैसे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आपका सामने ये खुल जाएगा और सामने दिखाई देगा। जैसे कि देख पा रहा मेरा जो है इंटरनेशनल ऑलरेडी एक्टिवेट है, यहाँ पर डीएक्टिवेट दिखा रहा है, ठीक है। तो आप लोगों को अभी ऐसा दिखाएगा। अगर आप लोग पहले से इंटरनेशनल एक्टिवेट करके रखा तो यहाँ पर डीएक्टिवेट दिखाएगा। जैसे कि डीएक्टिवेट पर क्लिक करेंगे ये इंटरनेशनल हट जाएगा यहाँ से और डीएक्टिवेट हो जाएगा, ठीक है। बहुत ही ईजी है ये माई जियो ऐप से करने के लिए। अगर आप लोग माई जियो ऐप पहले से लॉगिन करके नहीं रखा तो आप लोग कस्टमर केयर से बात करके और चैटिंग करके भी, चैट करके भी, व्हाट्सअप चैट है वहाँ से बात करके भी आप लोग बंद करा सकते, डीएक्टिवेट करा सकते। तो बस इतना ही था आज का इस वीडियो। और चैनल पर नया तो ज़रूर सब्सक्राइब करके रखिएगा, नोटिफिकेशन का बेल भी ऑल ऑन करके रखिए, आगे इसी तरह का हेल्पफुल वीडियो मिलेगा। और इससे ज़्यादा जानकारी चाहिए तो मेरा वीडियो को वीडियो को नीचे कमेंट ज़रूर करिएगा और आप लोगों के लिए वीडियो मिल जाएगा। और इससे ज़्यादा जानकारी चाहिए मेरा इंस्टाग्राम में आके फॉलो कर लीजिएगा, इसके बाद आप लोग बात करिए।